Hello everyone, I welcome you on this official platform of competition community. और इस वीडियो में हम देखेंगे banking awareness के बारे में। हम banking awareness को काफ़ी अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करेंगे और आगे भी वीडियोस आते रहेंगे। तो अभी हम जो इस वीडियो में शुरू करने जा रहे हैं that is the development of banking. किस तरीके से भारत में डेवलपमेंट हुआ है banking सेक्टर का, तो banking होता क्या है, और यहां पर हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, जानने की कोशिश करेंगे कि किन किन स्टेजेस में banking सिस्टम, जो पूरा का पूरा सिस्टम है, पूरा का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर है banking का, वो कैसे खड़ा हो गया, इतनी बड़ी banking सिस्टम कैसे हो गई इंडिया की। तो उसकी शुरुआत से शुरुआत करेंगे, उसकी हिस्ट्री में जानने की कोशिश करेंगे कि क्या था, किस तरीके से banking शुरू हुई। अगर एक बात करें किसी भी डेवलप्ड कंट्री के बारे में या किसी भी कंट्री के बारे में अगर हम बात करें, तो अगर कोई देश बहुत ही डेवलप्ड है, बहुत ही उम्दा है, बहुत ही अच्छा अगर है, बहुत ही ज़्यादा डेवलप्ड है, तो इसका मतलब वहाँ की banking सिस्टम, banking इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी डेवलप्ड है। तो किसी भी साउंड इकोनॉमी का या किसी भी अमीर कंट्री के बारे में अगर हम जानने की कोशिश करें तो अगर हम हमको पता चलेगा कि वहाँ की जो banking इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बहुत ही स्ट्रांग होगा। तो एक लाइन में हम कह सकते हैं कि banking इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो किसी भी देश की इकोनॉमी का बैकबोन है। किसी भी देश की इकोनॉमी की रीढ़ की हड्डी जो है वो उस देश की banking संरचना है। देश कितना डेवलप कर रहा है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ये बिल्कुल डायरेक्टली डिपेंडेंट है वहां की banking सिस्टम के बारे में। तो सबसे इंपॉर्टेंट है ये, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। और अगर देश को डेवलप करना है तो अपनी banking इंफ्रास्ट्रक्चर को बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग रखना पड़ेगा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कि इंडिया के अंदर बैंक्स कैसे डेवलप हुए, कैसे, कब, कहां से डेवलपमेंट इनका शुरू हुआ। हिस्ट्री ऑफ banking को भी देखेंगे थोड़ा सा और सारे स्टेजेस को समझेंगे। तो इंडिया की जो banking है वो टोटल सेवन स्टेजेस में डेवलप हुई, स्टेज वाइज स्टेज, ठीक है। तो सबसे पहले भारत में ऐसा नहीं था कि banking व्यवस्था नहीं थी, banking व्यवस्था आदि अनादि काल से चली आ रही है, लेकिन जो मॉडर्न टेक्निक है या जो मॉडर्न banking सिस्टम है वो सिस्टम नहीं हुआ करता था। भारत के अंदर banking व्यवस्था थी, लेकिन वो कुछ साहूकारों, शराफ, महाजनों के हाथ में हुआ करता था और वो कुछ भी किया करते थे। भारतीय लोग जिससे काफी परेशान हुआ करते थे, वो कुछ भी सिस्टमेटिक तरीके से काम नहीं करते थे। तो उसके लिए जरूरत पड़ी एक फर्म, एक इंपॉर्टेंट स्ट्रिंजेंट banking संरचना की, और जो कि आज के टाइम पे प्रेजेंट है हमारे यहाँ।
तो क्या होता है बैंक? सबसे पहले समझने की कोशिश करते हैं कि क्या होता है बैंक। तो बैंक एक ऐसी संस्था होती है, बैंक एक ऐसी संस्था होती है जिसका मेन पर्पस होता है प्रॉफिट कमाना। जिसका मेन मकसद क्या होता है? प्रॉफिट कमाना। अब ये प्रॉफिट कैसे कमाता है? तो ये प्रॉफिट कमाता है पैसे ले करके और फिर दे करके। बैंक क्या करता है, जिन लोगों के पास एक्स्ट्रा पैसा है, जैसे हाउस होल्ड्स हो गए, उनसे पैसे लेगा और उन लोगों को पैसे देगा जिनको पैसे की क्या है, जरूरत। तो जिनके पास एक्स्ट्रा पैसा है उनसे बैंक लो पैसे लेता है और उनको लोन देता है जिनको पैसे की जरूरत है। अब पैसे किसके पास एक्स्ट्रा रखे हुए हैं? तो जो मिडिल क्लास है, जो हाउस होल्ड होता है, जो घर होते हैं, सब लोग अपने पैसे को क्या करते हैं, सुरक्षित स्थान पर रखने की कोशिश करते हैं। वो जो सरप्लस मनी होता है, अपना सारा खर्चा छोड़ करके जो एक्स्ट्रा पैसा होता है उसको एक सुरक्षित स्थान पर रखने की कोशिश की जाती है, वही है क्या, बैंक। तो बैंक क्या करता है, जिसके पास एक्स्ट्रा पैसा रखा हुआ है वो लोग बैंक में पैसे जमा करें, इसलिए बैंक उनको कुछ इंटरेस्ट देता है। अब जिनको ज्यादा पैसे की जरूरत है, जैसे कि इंडस्ट्रियलिस्ट्स हो गए, बिजनेसमैन हो गए, स्टार्टअप्स हो गए, तो जिसको भी एक्स्ट्रा पैसे की जरूरत है वो क्या करता है, बैंक से पैसे ले लेता है। और बैंक इसके एवज में क्या करता है, बैंक उनसे मोटा पैसा लेता है, कहने का मतलब एक अच्छा अमाउंट उनसे इंटरेस्ट के तौर पे लेता है। अब यहां पर हम देखें तो जो बैंक है, संस्था जो है, एक इंटरमीडिएटरी के तौर पे काम कर रहा है। जिनके पास पैसे ज्यादा थे उन्होंने वहां जमा करा दिया और जिनको जरूरत थी उन्होंने क्या किया, बैंक से पैसे उठा लिए। तो बैंक एक ऐसी संस्था है, वो प्रॉफिट सीक करती है। कैसे सीक करती है? जिनसे, जिनके पास पैसे ज्यादा हैं उनसे पैसे ले लिए और जिनके पास पैसे कम हैं उनको पैसे दे दिए, और दोनों को, दोनों से इंटरेस्ट लेती है वो। एक जिस, जिन्होंने पैसे जमा कराए उनको इंटरेस्ट दे दिया और जिनको पैसे दे दिए उनसे इंटरेस्ट ले लिया, और इससे उनको अच्छी प्रॉफिट हो जाती है। अब बात करते हैं <clears throat> banking क्या होता है। तो वो फीचर या फिर वो सुविधाएं जो बैंक देता है, वो सुविधाएं जो बैंक देता है, कहने का मतलब पैसे जिनके पास ज्यादा है उनसे पैसे ले लिए और जिनके पास कम है उनको पैसे दे दिए, इसी को क्या कहते हैं, banking. और जो ये इस काम को करता है वो कौन है, बैंक।
अब बात करते हैं कि फिर कोई भी बैंक बन सकता है, मैं भी बैंक बन सकता हूं, आप भी बैंक बन सकते हैं, कोई भी बैंक बन सकता है, क्योंकि किसी से एक्स्ट्रा पैसा लेकर के रखना ही तो है, तो लेके रख लिया और किसी को जिसको ज्यादा जरूरत है उसको पैसे उठा करके दे दिए और इंटरेस्ट ले लिया, तो ये तो कोई भी कर सकता है। तो क्या वो बैंक हो जाएगा? नहीं, वो बैंक नहीं हुआ। बैंक को उसका काम करने के लिए ऑथराइज किया जाता है एक एक्ट के द्वारा। बेसिकली तीन एक्ट्स हैं, तीन एक्ट्स ये काफी इंपॉर्टेंट एक्ट्स हैं, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। पहला है बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949, दूसरा एक्ट है नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1881 और तीसरा है आरबीआई एक्ट ऑफ 1934। तो ये तीन एक्ट्स ऐसे हैं जो कि बैंकों को क्या करते हैं, पावर्स देते हैं ताकि वो अपना काम उस तरीके से कर सकें। तो ये जो बैंकिंग के बारे में हम अभी डिस्कस किए कि डिपॉजिट एक्सेप्ट करना और लोन प्रोवाइड करना, ये किसके थ्रू किया जाता है? तो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट ऑफ 1949। ठीक है, अब कुछ चीजें होती हैं जैसे बैंक में हॉलीडेज वगैरह होते हैं, तो वो किसके थ्रू होते हैं, किस एक्ट के थ्रू होते हैं? तो ये नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1881। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्ट है वो है आरबीआई एक्ट ऑफ 1934। तो ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? तो ये इतना इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि आरबीआई जो संस्था है वो सारे बैंकों को क्या करती है, रेगुलेट करती है। सारे बैंकों का पप्पा कौन है? आरबीआई। तो आरबीआई को पावर कहां से मिलता है? तो इसी एक्ट के थ्रू मिलता है, reserve bank of India act 1934। और इस एक्ट के तहत ही आरबीआई को क्रिएट किया गया था। आगे चल के देखेंगे 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई जो है उसका गठन हो गया था। अब बात करते हैं कि दुनिया का पहला बैंक कौन सा है, फिर बात करेंगे कि इंडिया का पहला बैंक कौन सा है, और उस तरीके से इंडियन हिस्ट्री में हम आने की कोशिश करेंगे। तो दुनिया का पहला बैंक कौन सा है? तो बैंकिंग सिस्टम तो हम अभी डिस्कस किए कि ये जो साहूकार और महाजन इस तरीके के जो सेठ वगैरह हुआ करते थे, ये भी पैसे का लेन देन किया करते थे। तो हम जो बात कर रहे हैं वो मॉडर्न सिस्टम पे, जो मॉडर्न बैंकिंग सिस्टम है उस तरीके से जो बैंक काम कर रहा होगा वो उसको कंसिडर कर रहे हैं बैंक ऑफ वेनिस, जो कि 1157 के अंदर। और वेनिस कहाँ है? वेनिस एक शहर है इटली का। तो वो जो बैंक ऑफ वेनिस है 1157, इसको हम कंसिडर कर सकते हैं कि ये दुनिया का पहला बैंक है। उसके बाद जो सेकंड बैंक है that is the bank of Barcelona 1401। Barcelona जो प्लेस है वो स्पेन के अंदर है। बार्सिलोना जो है वो कहाँ है? स्पेन के अंदर है। स्पेन की कैपिटल है मैड्रिड। थर्ड बैंक की बात अगर हम करें तो that is bank of Geneva. Bank of Geneva, Geneva जो प्लेस है वो कहाँ है? स्विट्जरलैंड।
स्विट्जरलैंड एक यूरोपियन कंट्री है, आप सभी को पता होगा, काफी ब्यूटीफुल सा प्लेस है ये। और उसके बाद बैंक ऑफ इंग्लैंड 1694। अब बात करते हैं कि अभी तक दुनिया का सबसे पुराना बैंक कौन सा है जो अभी भी परफॉर्म कर रहा है, अभी भी काम कर रहा है। तो वो जो बैंक है वो भी है आपका इटली का ही। नाम आप देख सकते हैं बैंका मोंटे। बैंका मोंटे जो है ये इटली का बैंक है और ये ऑपरेट कर रहा है सिंस 1472। ये अभी भी ऑपरेशन में है। अच्छा, अब बात करते हैं कि इंडिया का सबसे पुराना बैंक कौन सा है, वो हम थोड़ी देर बाद डिस्कशन करेंगे। अभी हम डिस्कशन जो करने जा रहे हैं that is the अभी इंडिया का कौन सा बैंक है जो कि सबसे पहले से काम कर रहा है और अभी भी काम कर रहा है, तो वो है आपका State Bank of India. State Bank of India को हम कह सकते हैं कि इंडिया का सबसे पुराना बैंक जो अभी भी काम कर रहा है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई। दिनेश कुमार खारा जो हैं इसके हेड हैं। अब बात करते हैं कि इंडिया के अंदर जो डेवलपमेंट हुआ बैंक्स का वो किस तरीके से हुआ। तो इंडिया के अंदर बैंकों का जो डेवलपमेंट है वो एक दिन में नहीं हो गया। जैसे कोई भी चीज़ अगर डेवलप होती है, बहुत ही अच्छा करती है, तो ऐसा नहीं कि पहले दिन ही आए और सब कुछ हो गया, नहीं। तो जो स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट है इंडिया का, वो सात स्टेजेस को हम डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से हुआ। बात करते हैं स्टेज वन, और स्टेज वन के तहत हम देखेंगे कि जो पहला बैंक है that is the Bank of Hindustan. कौन सा बैंक? बैंक ऑफ हिंदुस्तान, और 1770 के अंदर। इसको समझने के लिए हम एक चीज देखते हैं, पहले हम मैप को देखते हैं, फिर उसके बाद आगे डिस्कशन करेंगे। तो ये है हमारे इंडिया का मैप। हमें पता है कि यहाँ पे ब्रिटिशर्स रूल किया करते थे। कुछ बैटल्स हुए थे, जैसे battle of Plassey. Battle of Plassey हुआ था 1757, 1756, और उसके बाद battle of Buxar, battle of 1764। तो ये जो बैटल्स हुए और यहां से अंग्रेजों को क्या हुआ, पावर मिला। अंग्रेजों को क्या हुआ, पावर मिला। और अंग्रेजों का जो रूल था वो बंगाल के अंदर स्टैब्लिश हो गया। ब्रिटिशर्स का जो रूल था वो कहां पे स्टैब्लिश हो गया, बंगाल के अंदर स्टैब्लिश हो गया। अब जब यहां पे ब्रिटिशर्स का रूल एस्टैब्लिश हो गया तो इसका मतलब ब्रिटिशर्स जो है यहां से टैक्स इकट्ठा करना शुरू कर दिए, टैक्स लेना शुरू कर दिए। अब जब टैक्स लेना शुरू कर देंगे तो यहां पे उनका इनकम भी बढ़ जाएगा, और जब इनकम बढ़ जाएगा तो वो पैसे का कुछ तो करना शुरू करेंगे। और यहां पर शुरुआत होती है बैंकिंग सिस्टम की।
1764 आपने देखा कि बैटल ऑफ बक्सर, और 1674, 1764 के बाद ही 1770 के अंदर कौन सा बैंक आ गया? Bank of Hindustan. अभी हमने डिस्कशन किया कि ब्रिटिशर्स की जो प्रेसिडेंसी थी वो सबसे पहली कहां बनी थी? कैलकाटा के अंदर बनी थी, बंगाल के अंदर बनी थी। तो जो उनका पहला बैंक आएगा बैंक ऑफ हिंदुस्तान, उसका हेडक्वार्टर कहां होगा? कैलकाटा के अंदर। उनका हेडक्वार्टर कहां होगा? कैलकाटा के अंदर। प्योरली यूरोपियन स्टाइल पे ये काम करता था बैंक। ऑब्वियस सी बात है कि ब्रिटिशर्स के द्वारा अगर इसको एस्टैब्लिश किया जाएगा तो यूरोपियन स्टाइल पे ही काम करेगा। ये ज्यादा दिन तक काम नहीं करेगा, 1832 के अंदर ये बैंक खत्म हो जाएगा, अपना ऑपरेशन इसका खत्म हो जाएगा। एक कंपनी थी अलेक्जेंडर एंड कंपनी जो इस बैंक को एस्टैब्लिश करी थी। तो बैंक ऑफ हिंदुस्तान 1770। आगे बढ़ते हैं धीरे धीरे, जैसे ब्रिटिशर्स हैं, ब्रिटिशर्स का कंट्रोल इंडिया के ऊपर बढ़ता चला जाएगा। जैसे अभी हम लोगों ने देखा कि फर्स्ट स्टेज के अंदर ब्रिटिशर्स का कंट्रोल जो था वो कैलकाटा के ऊपर, बंगाल के ऊपर आ गया था। अब धीरे धीरे जो ब्रिटिशर्स हैं वो पूरे इंडिया के ऊपर कंट्रोल करना चालू करेंगे। तो धीरे धीरे उनका कंट्रोल जो है पूरे इंडिया पे आएगा। तो तीन प्रेसिडेंसीज बनेंगी। जो पहली प्रेसिडेंसी है that is Bengal, second number की जो प्रेसिडेंसी है दैट इज बॉम्बे, और जो थर्ड प्रेसिडेंसी है दैट इज मद्रास। तो ये तीन प्रेसिडेंसी आप देख सकते हैं, पहला कैलकाटा मतलब बंगाल, फिर बॉम्बे और उसके बाद मद्रास। पहली प्रेसिडेंसी यहां बन चुकी है तो यहां पे बैंक भी आ गया, फिर यहां पे भी प्रेसिडेंसी बन गया, फिर यहां पे भी प्रेसिडेंसी बन गया। तो ये अपने तीनों प्रेसिडेंसी के अंदर एक एक बैंक जो है वो धीरे धीरे एस्टैब्लिश कर लेंगे, और इन्हीं को हम बोल रहे हैं क्या? प्रेसिडेंसी बैंक। तो जो पहला प्रेसिडेंसी बैंक है that is bank of Calcutta 1806। उसके बाद नेक्स्ट नंबर पे जो बैंक बनेगा that is bank of Bombay, और ये बनेगा 1840 के अंदर। और थर्ड नंबर पे जो बैंक बनेगा बैंक ऑफ मद्रास 1843। तो ये तीन प्रेसिडेंसी बैंक जो है ये तीन प्रोविंसेस के अंदर, तीन प्रेसिडेंसीज के अंदर काम करना चालू करेंगे। और यही बैंक जो है आगे इनका क्लब होगा, इनको क्लब कर दिया जाएगा, मर्ज कर दिया जाएगा 1921 के अंदर, और ये बनेंगे क्या? इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। और यही इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया जो है आगे जो है आगे आकर के बनेगा state bank of India, state bank of India 1955 के अंदर।
तो ये तीन प्रेसिडेंसी बैंक जो है आप स्टेज देख सकते हैं 1806 से लेकर के 1860, और 1806 के अंदर हमने डिस्कशन किया कि बैंक ऑफ कलकत्ता बना 1806 में, और बाद में इसका नाम बैंक ऑफ बंगाल कर दिया जाएगा 1809 के अंदर। उस टाइम पे जो कैपिटल था इस बैंक का दैट वाज 50 लाख। फिर उसके बाद जो सेकंड प्रेसिडेंसी बनेगा, प्रेसिडेंसी बैंक बनेगा 1840 के अंदर बैंक ऑफ बॉम्बे, और उसका जो कैपिटल था दैट वाज 52 लैक्स। और उसके बाद थर्ड नंबर पे बैंक ऑफ मद्रास 1843, 1843 के अंदर, और इसका जो कैपिटल है 30 लाख। यहाँ पे फिर अभी हमने देखा कि ये जो बैंक है ये सारे के सारे ब्रिटिशर्स के द्वारा चलाए जा रहे हैं, तो ब्रिटिशर्स के पद्धति पे ही चलेंगे, ब्रिटिशर्स के बताए हुए तरीकों से ही चलेंगे। इनको कंट्रोल कौन करेगा? ब्रिटिश गवर्नमेंट ही करेगी। और ये काम किसके लिए कर रहे हैं? ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए ही काम कर रहे हैं। ये जो प्रेसिडेंसी बैंक है बेसिकली सेंट्रल बैंक के तौर पे काम करेगा ब्रिटिशर्स के लिए, तो ये नोट भी छापने का काम करता था। ये जो बैंक ऑफ कलकत्ता है, बैंक ऑफ बंगाल है 1806 वाला, ये ब्रिटिशर्स के लिए 1823 तक नोट भी इश्यू किया करता था। फिर हमने डिस्कशन किया ही कि ये आगे चल करके इसका मर्जर हो जाएगा 1921 में, और ये क्या बन जाएगा? इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। और फिर वही स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की कहानी हम डिस्कस करेंगे, उसको काफी डिटेल में डिस्कशन करेंगे एसबीआई के बारे में अपने अगले वीडियो में। अभी जो थर्ड स्टेज है <clears throat> यहां पर इंडियन लोगों का भी इन्वॉल्वमेंट अब क्या होगा, शुरू होगा। पहले सारा का सारा जो इन्वॉल्वमेंट था वो केवल और केवल ब्रिटिशर्स का था, अब इंडियन लोगों का भी इन्वॉल्वमेंट होगा। जो थर्ड स्टेज है इसमें इंडियन लोग आएंगे, और जो पहला बैंक है वो है बैंक ऑफ मतलब इलाहाबाद बैंक, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है? कोलकाता में था, अभी इसका मर्जर कर दिया गया। ये कमेंट में आप बताइए कि किस बैंक में इसका मर्जर हुआ है। उसके बाद ये इसका इसका गठन कब हुआ था? 24 अप्रैल 1865। 24 अप्रैल 1865 को ये इलाहाबाद बैंक का गठन हुआ था। And it was the first joint stock bank, first joint stock bank. उसके बाद Awadh commercial bank, Awadh commercial bank, और ये फैजाबाद के अंदर 1881 के अंदर। मैं आपको मैप पे एक बार दिखा देता हूं कि ये एरियाज क्या हैं। अगर इलाहाबाद की बात करें तो समवॉट यहां पर इलाहाबाद जो है, अभी इसका नाम प्रयागराज कर दिया गया है, तो इलाहाबाद बैंक जिसका हेडक्वार्टर कहां है? कोलकाता। बात करते हैं अवध कमर्शियल बैंक की, तो ये जो पोर्शन है, ये जो सेक्शन है उत्तर प्रदेश का, इसको क्या बोलते हैं? अवध।
अवध, अयोध्या जहां पर है, ठीक है। तो ये जो हेडक्वार्टर था इसका वो कहाँ है? फैजाबाद। ये अयोध्या जो अभी आज के टाइम पे जो डिस्ट्रिक्ट है, फैजाबाद पहले था, उसका नाम अयोध्या कर दिया गया। तो ये वही वाला रीजन है, अवध के नवाब वगैरह हुआ करते थे। तो ये पहला joint stock bank Allahabad bank, और उसके बाद अवध कमर्शियल बैंक फैजाबाद के अंदर, और ये भारत का पहला कमर्शियल बैंक कह सकते हैं हम। उसके बाद ये जो पंजाब नेशनल बैंक है, पंजाब नेशनल बैंक, इसको लाला लाजपत राय के द्वारा एस्टैब्लिश किया गया था। हेडक्वार्टर उस टाइम पे इसका लाहौर हुआ करता था, और <clears throat> ये पहला इंडिजीनियस बैंक है जिसको सारे के सारे इंडियन लोगों ने मिलकर के बनाया था। रेगुलेशन पार्ट में ब्रिटिशर्स थे, लेकिन इसको बनाने वाले जो कंप्लीट थे वो इंडियंस लोग ही थे। यहाँ पे देखिए, पहला joint stock bank Allahabad bank, Awadh commercial bank जो है भारत का पहला कमर्शियल बैंक और जो कि लिमिटेड लाइबिलिटीज के साथ काम कर रहा था अयोध्या, इसकी लोकेशन ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अवध कमर्शियल बैंक आप जान लीजिए। फिर पंजाब नेशनल बैंक पहला इंडिजीनियस बैंक, इंडिजीनियस का मतलब होता है कि भारतीय, खुद का नेटिव लोकल जो बैंक है वो। अच्छा, इसकी जो, इसका जो हेडक्वार्टर हुआ करता था वो पहले कहां था? लाहौर, और अभी कहां है? न्यू दिल्ली। फिर उसके बाद जो इंडियन बैंक्स हैं वो धीरे धीरे डेवलप करते जाएंगे। 1806 के अंदर स्वदेशी आंदोलन भी हुआ था, बंगाल विभाजन भी हुआ था, वो हिस्ट्री के पार्ट है। तो 1906 के बाद स्वदेशी आंदोलन वगैरह काफी तेजी से डेवलप होगा। 1905 के बाद काफी तेजी से डेवलपमेंट होगा इंडियनाइजेशन का, और इंडियन बैंक्स आना शुरू करेंगे। तो बैंक ऑफ इंडिया मुंबई 1906, फिर उसके बाद बैंक ऑफ बड़ौदा, बड़ौदा 1906, मुंबई इसका हेडक्वार्टर है। Central Bank of India, this is important. Central Bank of India जो है ये काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पहला स्वदेशी बैंक है, पहला स्वदेशी बैंक है। क्यों पहला स्वदेशी बैंक है? इसको स्टैब्लिश करने वाले भी इंडियंस थे, इसको चलाने वाले भी इंडियंस थे, इसीलिए सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया 1911 के अंदर, और ये पहला स्वदेशी बैंक है भारत का। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। जो फोर्थ स्टेज है ये काफी इंपॉर्टेंट है, जो फोर्थ स्टेज है वो काफी इंपॉर्टेंट है, और इसका टाइम हम देख सकते हैं 1913 से 1939, वर्ल्ड वॉर से पहले पहले की बात है। 1913 से लेकर के 1939 तक की बात जो है ये वर्ल्ड वॉर से पहले की बात है। तो एक रिपोर्ट आती है हिल्टन यंग कमेटी, एक रिपोर्ट आती है हिल्टन यंग कमेटी, इसको रॉयल कमीशन भी कहते हैं। ब्रिटिशर्स के टाइम पे ये रिपोर्ट आई थी जिसके हेड थे मिस्टर हिल्टन यंग, और इसका जो टाइम है वो है 1926।
तो इसको समझने के लिए थोड़ा सा पीछे चलते हैं और पहले अभी हमने डिस्कशन किया कि भारत के अंदर दो तरीके के बैंक एस्टेब्लिश हो चुके हैं। पहला बैंक जो कि विदेशियों के द्वारा चलाया जा रहा है, ब्रिटिशर्स के द्वारा चलाया जा रहा है, उसको हम बोल सकते हैं फिरंगी बैंक। उसको क्या बोल सकते हैं? और दूसरा जो इंडियंस के द्वारा जो बैंक बनाया गया है, जो इंडियंस रेगुलेट कर रहे हैं, इंडियंस चला रहे हैं, उसको क्या बोलेंगे हम? स्वदेशी बैंक। तो भारत के अंदर इस टाइम तक दो तरीके के बैंक एग्जिस्ट करना स्टार्ट कर दिए थे। पहला है फिरंगी बैंक और दूसरा है स्वदेशी बैंक। लेकिन <clears throat> हम देखें तो इन दोनों बैंकों को या इन दोनों टाइप्स के बैंकों को रेगुलेट करने वाला कोई भी नहीं है और ये सारे बैंक्स अपनी मर्जी से काम कर रहे हैं। तो कहने का मतलब अगर कोई भी है, जैसे एक टीचर होता है और एक स्टूडेंट होता है, तो स्टूडेंट्स ऐसा नहीं कि पढ़ाई नहीं करते, वो भी पढ़ाई करते हैं, अपने घर पे ही पढ़ाई करते हैं। लेकिन अगर उनको एक अच्छा टीचर मिल जाता है तो उनको वो गाइड करता है, जिनको वो बताता है, स्टूडेंट्स को बताता है कि बेटा तुमने क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। उसी तरीके से जो हिल्टन यंग कमेटी थी, उनका भी रिकमेंडेशन यही था कि इंडिया के अंदर जो बैंकिंग का डेवलपमेंट है वो काफी अच्छा है, बढ़िया है, हो रहा है, दैट इज वेरी गुड। लेकिन इन बैंकों का कोई माई बाप नहीं है, इनको कंट्रोल करने वाला और इनको डायरेक्शन देने वाला कोई भी बैंक नहीं है। तो हिल्टन बैंक, हिल्टन यंग कमेटी का जो रिकमेंडेशन था कि इंडिया के अंदर भी कोई रेगुलेटरी बॉडी होनी चाहिए जो रेगुलेटर ऑफ बैंक के तौर पे काम करे और करेंसी को इश्यू करने का काम करे। और उस टाइम पे जो भी गवर्नर जनरल थे उन्होंने इनकी बातों को सुना और उसको नजरअंदाज कर दिया और कुछ भी एक्शन नहीं लिया गया। बस ये रिकमेंडेशन इंपॉर्टेंट है क्योंकि थोड़ी देर में आपको पता चलेगा। और होता क्या है कि ये जो दो टाइप के बैंक थे ये अपना काम कर रहे थे और अपनी मर्जी से काम कर रहे थे, जैसे अभी थोड़ी देर पहले हमने डिस्कशन किया। और ये करते क्या थे, अगर आपके पास एक्स्ट्रा पैसा आ जाएगा तो आप क्या करेंगे, आप उसको इन्वेस्ट करोगे या फिर उससे पैसे कमाने की कोशिश करोगे। ये लोग भी यही कर रहे थे, ये लोग भी यही कर रहे थे। फिर से एक बार चलते हैं मैप पे। इस मैप में हम देखें तो जो स्वदेशी बैंक थे, जो स्वदेशी बैंक थे, जो स्वदेशी बैंक थे वो क्या करते थे, अपना सारा पैसा इधर लगाते थे।
कहने का मतलब जो कोस्टल बेल्ट है, आपने एक चीज नोटिस किया होगा कि जितने भी बैंक हैं इंडिया के अंदर उन सबका जो हेडक्वार्टर है, जो उनका हेड ऑफिस है, वो सब कोस्टल रीजन में है। या तो मुंबई में होगा, या बेंगलुरु में होगा, या फिर तिरुवनंतपुरम में होगा, या फिर मद्रास में होगा, या फिर कलकत्ता में होगा। तो मैटर ये है कि ये सारे बैंक्स का जो हेडक्वार्टर है वो कोस्टल रीजन में ही क्यों है, साउथ इंडिया में ही क्यों है, नॉर्थ इंडिया में बहुत ही कम बैंक्स थे क्यों? और अगर हम यहां पे देखें तो कोई भी बैंक नहीं है। तो इसके पीछे का रीजन ये है कि जितने भी बैंक्स थे ये पहले तो प्राइवेटली ओन्ड थे, गवर्नमेंट के तो थे नहीं, और ये जो प्राइवेटली ओन्ड बैंक्स थे ये लोन उनको देना चाहते थे जिनसे उनको रिटर्न मिलने के चांसेस थे। पहले हमने डिस्कशन किया कि बैंक क्या है, एक प्रॉफिट सीकिंग संस्था है जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट को कमाना होता है। तो ये जो बैंक थे ये अपना पैसा उन्हीं को देते थे जिन जो काफी अमीर लोग हुआ करते थे, और वो जो अमीर लोग होते थे ये इन पोर्ट्स के पोर्ट्स पे व्यापारी जो थे वो लोग थे जिनका एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का काम हुआ करता था। इंडिया से जो भी चीजें एक्सपोर्ट होती थी ब्रिटेन जाती थी या यूरोप जाती थी या फिर अमेरिका जाती थी या फिर वहां से जो सामान आता था उतरता था, तो जो व्यापारी इसका काम करते थे ये बैंक उन्हीं को लोन दिया करते थे। कौन से बैंक? स्वदेशी बैंक। और जो दूसरे बैंक थे जैसे कि फिरंगी बैंक, जो ब्रिटिशर्स के द्वारा रेगुलेट किए जाने वाले बैंक, जो फिरंगी बैंक थे, वो क्या करते थे, अपना जो सरप्लस पैसा था, जो एक्स्ट्रा पैसा था, वो लगाते थे यूएस के स्टॉक एक्सचेंज में। कहां लगाते थे? यूएस के स्टॉक एक्सचेंज में। हिल्टन यंग कमेटी का जो रिकमेंडेशन था कि सारे बैंकों का कोई रेगुलेटर होना चाहिए जो इनको बताए कि आपको अपना पैसा कहां लगाना चाहिए, कब लगाना चाहिए और किस तरीके से लगाना चाहिए। और उसकी बात तो वो नजरअंदाज करते हुए ये जो फिरंगी बैंक हुआ करते थे ये अपना सारा पैसा कहां लगाते थे? यूएस स्टॉक एक्सचेंज। और आपको पता होगा कि 1929, 1930 के अंदर एक रिसेशन आया, ग्रेट डिप्रेशन आया, जिसके तहत क्या होगा, इनका पैसा क्या होगा, डूब जाएगा। यूएस स्टॉक एक्सचेंज क्या हो जाएगा, क्रैश हो जाएगा और इनके पैसे जो होंगे, होंगे क्या हो जाएंगे, डूब जाएंगे। और फिर उसके बाद जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है, यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी है, उसका दिमाग खुलेगा और इनको ये विचार आएगा कि हाँ कोई हिल्टन था जिसने एक बात कही थी। क्या कही थी कि एक सेंट्रल बैंक होना चाहिए जो कि रेगुलेटरी के तौर पे काम करेगा। और उसके बाद आरबीआई एक्ट को फॉलो कराया जाता है, आरबीआई एक्ट आता है 1934 के अंदर और आरबीआई का गठन होता है। आरबीआई का मतलब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जो कि भारत का सेंट्रल बैंक है। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का गठन होता है 1935 में, 1 अप्रैल 1935 के अंदर। और उसके बाद से जितने भी बैंक थे इंडिया के अंदर उनको रेगुलेट करने का काम किसको मिल गया? आरबीआई को मिल गया। ठीक है, और उसके बाद इंडिया के अंदर जो बैंकिंग सिस्टम है वो धीरे-धीरे तेजी से इवॉल्व होना चालू करेगी। अब बात करते हैं फिफ्थ स्टेज में। फिफ्थ स्टेज आप देख सकते हैं कि वर्ल्ड वॉर के बाद वाला सीन है, वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो गया और जब तक चलेगा ये तब का स्टेज है। तो यहाँ पे बैंकिंग सिस्टम जो है वो काफी डेवलप तो हो रहा था। थर्ड स्टेज में आते हैं और ये है आज़ादी के बाद वाला पोर्शन, जहां पे हमको आज़ादी मिल जाती है और इंडिया जो है एक क्लोज इकोनॉमी के तौर पे काम कर रहा था। तो यहाँ पे गवर्नमेंट जो थी उसको ये एहसास होगा कि आज़ादी तो हमको मिल गई, लेकिन बैंक्स जो हैं वो हमारे कंट्रोल में नहीं है। मतलब इंडिया के गवर्नमेंट के कंट्रोल में बैंक्स नहीं है। तो सबसे पहले क्या किया जाएगा कि जो आरबीआई था उसका नेशनलाइजेशन किया जाएगा। नेशनलाइजेशन कब होगा? 1 जनवरी 1949 को। नेशनलाइजेशन क्यों होगा? क्योंकि जो बैंक है इंडिया के अंदर, जो आरबीआई है, उसके ऊपर कंट्रोल भारत सरकार का नहीं है और रेगुलेट या कंट्रोलर कौन है? भारत सरकार। और जब बैंक ही नहीं है उसका, तो फिर वो कंट्रोल किसको करेगा? या फिर गवर्नमेंट जो अपनी स्कीम्स, अपनी अच्छी पॉलिसीज जो अपनी जनता को देना चाहती हैं, वो बैंकों के थ्रू ही तो जाएगा। और जब बैंक ही भारत के नहीं रहेंगे तो फिर भारत सरकार अपने अच्छी पॉलिसीज को अपने जनता तक पहुंचाएगी कैसे? तो फिर यहाँ पे जरूरत पड़ेगी नेशनलाइजेशन की और बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट ले आया जाएगा 1949 के अंदर और आरबीआई का क्या हो जाएगा? राष्ट्रीयकरण। और उसके बाद ये बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट आएगा, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट आएगा मार्च 1949 के तहत और बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट के तहत आरबीआई को पावर दिया जाएगा कि जितने भी बैंक्स हैं उनको रेगुलेट करने का काम किसका होगा? आरबीआई का होगा। क्लियर? बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल ये एक्ट है, ये आपको बिल्कुल ध्यान होना चाहिए। और RBI got the power to regulate the scheduled banks. जितने भी शेड्यूल्ड बैंक हैं उन सबको रेगुलेट करने का काम किसका होगा? आरबीआई का। अच्छा, ये नेशनलाइजेशन का मतलब क्या हुआ? आरबीआई जब बना था तो ये एक प्राइवेट बैंक हुआ करता था जिसके अंदर जो पैसा था वो प्राइवेट प्लेयर्स का था।
भारत सरकार क्या करेगी, धीरे धीरे सारे शेयर्स को क्या करेगी, वो खरीद लेगी और 100% जो स्टेक होगा वो भारत सरकार का हो जाएगा। तो वही है क्या, नेशनलाइजेशन। और उसकी जरूरत क्यों पड़ी, क्योंकि सारे के सारे प्राइवेट प्लेयर्स थे, तो भारत सरकार की बातों को वो सुनेंगे ही नहीं, तो इसीलिए उसको नेशनलाइजेशन, उसका नेशनलाइजेशन किया गया। अब उसके बाद जो सबसे बड़ा बैंक था that is the Imperial Bank, उसका राष्ट्रीयकरण किया जाएगा 1 जुलाई 1955 को। इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का नेशनलाइजेशन कर दिया जाएगा और उसका नाम रखा जाएगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। हम अपने सेपरेट वीडियो में आरबीआई के बारे में काफी डिटेल में डिस्कशन करेंगे, हम एसबीआई के बारे में काफी डिटेल डिस्कशन करेंगे। अभी हम स्टेजेस को देख लेते हैं। 1959 के अंदर एसबीआई के 8 एसोसिएट्स बनाए गए। जैसे कि धीरे-धीरे मार्केट जो है वो काफी बड़ा हो चुका था एसबीआई का, तो उसका आठ आठ एसोसिएट्स बनाए गए 1959 के अंदर। अभी आप देखिए, जैसा कि इस मैप में हम देख रहे थे, जैसा कि हम इस मैप में देख रहे थे कि कोई भी बैंक यहां पर काम नहीं कर रहा है, कोई भी बैंक का ऑफिस यहां पर नहीं है, और जो गरीबी है वो कहां है, इसी सेक्टर में है, इसी सेक्शन ऑफ इंडिया में है, ज्यादा गरीबी है। तो भारत सरकार को ये क्या फील होगा कि ये जो बैंक्स हैं इनकी पहुंच यहां पे होनी चाहिए, फाइनेंशियल इंक्लूजन होना चाहिए, और फाइनेंशियल इंक्लूजन करने के लिए यहां पे बैंक्स की रिक्वायरमेंट होगी। तो फिर होगा क्या कि 1969 के अंदर इंदिरा गांधी गवर्नमेंट के टाइम पर 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया जाएगा। 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया जाएगा। वो 14 बैंक कौन से थे उसको हम और भी डिटेल में डिस्कशन करेंगे कि कौन से 14 बैंक्स थे। तो 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया और उन बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया जिनका मार्केट कैपिटल जो था वो 50 करोड़ से ऊपर था। 50 करोड़ से ऊपर जिनका भी मार्केट कैपिटल था उन 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया और उस राष्ट्रीयकरण के तहत उन बैंकों को ऑर्डर दिया जाएगा कि आप अपने ऑफिसेज या अपना जो ब्रांच है वो कहां खोलें, इधर या जहां पर भी गरीबी है भारत के अंदर, जो गरीब एरिया है, और वो बैंक्स वहां पर जाकर के अपने ऑफिसेज खोलेंगे। ऑफिसेज खोलेंगे तो क्या करेंगे, वहां के लोगों को वो लोन प्रोवाइड करेंगे, और जब लोन प्रोवाइड करेंगे तो लोगों के हाथ में क्या आएगा, पैसा। और जब लोगों के हाथ में पैसा आएगा तो क्या करेंगे, फिर वो अपना बिजनेस करें, अपना व्यापार करें, अपना डेवलपमेंट करेंगे, दैट्स इट. तो ये बेसिक रीजन था कि नेशनलाइजेशन करना पड़ा गवर्नमेंट को। फिर उसके बाद जो नेशनलाइजेशन का एक और चरण आएगा 1980 के अंदर 6 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया जाएगा। पहले कितने बैंकों का किया गया 1969 के अंदर, 14 बैंकों का, और उसके बाद छह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया जाएगा। यहां पर मार्केट कैपिटल कितना है? 50 करोड़, और यहां पर कितना रहेगा? 200 करोड़। 200 करोड़ का मार्केट कैप जिन भी बैंक का होगा उनका क्या बोलते हैं, नेशनलाइजेशन कर दिया जाएगा। फिर उसके बाद इसी स्टेज के अंदर आगे डेवलप हो, कहने का मतलब एक और टाइप का बैंक बनाया जाएगा, that is the regional rural banks. ये रीजनल रूरल बैंक्स क्या होते हैं? जैसा कि हमको पता है कि जो हमारा डिस्पैरिटी है, <clears throat> रूरल अर्बन एरियाज का डिस्पैरिटी है, वो काफी ज्यादा है। हमको पता है कि इंडिया की जो पॉपुलेशन है अभी भी 2011 की जनगणना के हिसाब से 68% पॉपुलेशन गांव में रहती है, और क्या बोलते हैं 28% पॉपुलेशन जो है वो कहाँ रहती है? वो शहरों में रहती है। 32% पॉपुलेशन जो है वो शहरों में रहती है। अभी कंडीशन ये है कि 70% लोग यहाँ रहते हैं गाँवों में, इंडिया में 2011 में। तो 1951 के टाइम पे क्या रहा होगा या 1975 के टाइम पे क्या रहा होगा? गांव की पॉपुलेशन और भी ज़्यादा रही होगी, और जो डिस्पैरिटी हमको अभी दिख रही है ये डिस्पैरिटी और भी ज़्यादा रही होगी। कहने का मतलब गांव और शहर के अंदर जो डिफरेंसेस हैं वो और भी ज़्यादा रहे होंगे। गांव के लोगों के अंदर banking awareness बिल्कुल नहीं है, तो उस बैंकिंग सुविधा को गांव तक पहुंचाने के लिए एक टाइप का बैंक बनाया गया, दैट इज द आरआरबी। और इसका गठन कब हुआ है? 1975 के अंदर। पहला आरआरबी कौन सा था? तो यह है प्रथमा बैंक मुरादाबाद के अंदर। आप कमेंट में बताएंगे कि कितने आरआरबीज हैं अभी इंडिया में, और इनका गठन किया गया आरआरबी एक्ट 1976 के तहत। फिर उसके बाद आता है सेवेंथ स्टेज, जो कि लास्ट स्टेज है। 1991 के बाद 19, अ, अभी तक जो एरा है या जो भी टाइम है, ये जो स्टेज है ये सेवेंथ स्टेज है। सेवेंथ स्टेज के अंदर क्या होगा? जो मॉडर्न टेक्नोलॉजीज हैं वो उसका एवोल्यूशन होगा। और उसका एवोल्यूशन कैसे होगा? 1991 के पहले इंडिया जो था वो क्लोज्ड इकोनॉमी था, जहां पे लाइसेंसिंग बहुत ज्यादा हुआ करती थी। कहने का मतलब कोई भी काम कोई भी नहीं कर सकता था, गवर्नमेंट ही ज्यादातर चीजों का ओनरशिप रखती थी। तो 1991 के अंदर एलपीजी मॉडल आया, लिबरलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, अ, क्या बोलते हैं, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन। और इसके तहत प्राइवेट प्लेयर्स की एंट्री हुई और अच्छे अच्छे बैंक्स आपको देखने को मिलते हैं, जैसे आईसीआईसीआई बैंक हो गया, एक्सिस बैंक हो गया, एचडीएफसी बैंक हो गया। और उसके बाद इसी स्टेज के अंदर फॉरेन बैंक्स को भी अलाउ किया जाएगा। तो इंडिया में 2010 से फॉरेन बैंक्स भी आना शुरू कर गए। अभी 44 फॉरेन बैंक्स हैं इंडिया के अंदर जो कि काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं। यहाँ पे हम देख सकते हैं ये अभी 12 बैंक्स जो हैं एट प्रेजेंट, वो 12 बैंक कौन से हैं? जैसे बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया, बैंक ऑफ इंडिया है, bank of Maharashtra, central bank of India, Canara bank, Punjab national bank, Punjab Sind bank, Indian bank, Indian overseas bank, union bank, UCO bank और उसके बाद स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो होप आपको अच्छा लगा होगा ये वीडियो। अभी आगे और भी डिस्कशन करेंगे। Thank you, thanks, thanks for watching.